Hello friends, Vidyapeeth study point में आप सभी का स्वागत है। आज का जो हम क्लास देखेंगे ये आपका bihar daroga का 100 क्वेश्चन का test series होगा, जिसका हम यहाँ पे इसके सलूशन को देखेंगे। इससे पहले हम इसका पीडीएफ टेलीग्राम पे अपलोड कर दिए हैं, तो वहाँ जाकर सबसे पहले आप इसको टेस्ट दे दीजिए, जिसके बाद आप इसका आंसर मिला सकते हैं। तो चलिए हम आज के क्लास को स्टार्ट करते हैं। इसमें फर्स्ट क्वेश्चन देखेंगे तो पहला क्वेश्चन इसमें कह रहा है, निम्नलिखित में से किस एक वैदिक को जो साहित्य में मोक्ष की चर्चा मिलती है। तो साहित्य की मोक्ष की जो चर्चा मिलती है वो सबसे पहले उपनिषद में मिलता है। उपनिषद में ही जो है सबसे पहले मोक्ष की चर्चा मिला है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित शासकों में से किस एक ने चार अश्वमेध यज्ञ का संपादन किया था? तो सबसे पहले वाकाटक वंश के शासक प्रवरसेन प्रथम थे, जिसने चार अश्वमेध यज्ञ को जो है जो करवाया था। उससे बाद देखेंगे तो समुद्रगुप्त जो है यह आपका एक अश्वमेध यज्ञ करवाया था। वहीं पुष्यमित्र शुंग जो है ये शुंग वंश का शासक और दो अश्वमेध यज्ञ करवाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा एक सही सुमेलित है? तो ये देखेंगे पांड्य वंश का राजधानी जो है ये मदुरई या मधुरा है, तो इस तरह से इसका आंसर जो है डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, होयसालों की प्राचीनतम राजधानी द्वार समुद्रम का वर्तमान नाम क्या है? तो वर्तमान नाम जो इसका है वो है हेलेबीड। हेलेबीड जो है ये इसका वर्तमान नाम है। देखेंगे सिंगेरी, तो शंकराचार्य के द्वारा सिंगेरी मठ का स्थापना किया गया था। बेलूर देखेंगे तो ये जो है बेलूर मठ जो है स्वामी विवेकानंद जी के द्वारा बेलूर मठ का स्थापना किया गया था। अब कहता है निम्नलिखित में से उनके कार्यक्रम को सजाइए। तो कार्यक्रम को देखेंगे तो सबसे पहले रुकनुद्दीन आया था, यह आपका 1236 ईस्वी में। इसके बाद आया मुबारक खां जो कि 1316 ईस्वी में आया है। उसके बाद आया है फिरोज शाह तुगलक जो कि आपका 1351 में आया है। और उसके बाद जो आया है ये आपका आलम शाह जो कि 1388 में आया है। तो इस तरह से इसका कालक्रम सजाएंगे तो 1 2 3 4 हो जाएगा, यानी इसका आंसर सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अकबर के शासनकाल में निम्नलिखित घटनाओं को तिथि क्रमानुसार व्यवस्थित करने के लिए कहा गया है। तो सबसे पहले देखेंगे तो यह अकबर द्वारा जो जजिया कर जो था यह आपका 1564 ईस्वी में जो है समाप्त किया गया था। उसके बाद देखेंगे तो इबादत खाना का निर्माण फतेहपुर सिकरी में किया था और ये जो किया था 1575 में इसका निर्माण किया था। इसके बाद देखेंगे तो मजहर पर हस्ताक्षर जो सब किया था ये आपका 1589 में किया था।
दीन इलाही की स्थापना जो किया था, ये जो किया था आपका तो पंद्रह सौ बिरासी में दीन ए इलाही एक धर्म चलाया था। तो इस तरह से इसका याद रखेंगे पंद्रह सौ बिरासी में। और एक इसी से याद रखेगा इलाही संवत जो चलाया गया था ये पंद्रह सौ तिरासी में इलाही संवत चलाया गया था। तो इस तरह से इसका आंसर जो देखेंगे इसका भी आंसर हो जाएगा एक दो तीन चार। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है सूची वन को सूची टू से सुमेलित कीजिए तथा सूचियों के नीचे दिए कूट का प्रयोग करते हुए सही उत्तर का चयन कीजिए। तो इसमें देखेंगे तो इसका जो दिया है हसम निजाम, हसम निजाम जो है ये आपका ताजुल मासिर के द्वारा लिखा गया पुस्तक है। वहीं देखेंगे तो ख्वान दामीर जो देखेंगे तो ये आपका हुमायूं नामा का जो है बुक है। मोहम्मद काजिद जो है ये आपका नुस, नुस्खा खां ए दिलकुशा है, जबकि भीम से हम देखेंगे तो ये इसका आलमगीर नामा हो जाएगा। तो इस तरह से इसका आंसर ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से किस भारत में फ्रांसीसी कंपनी का संस्थापक माना जाता है? तो ये जो माना जाता है कोलबर्ट को माना जाता है। तो इस तरह से इसका आंसर जो है सी हो जाएगा। फ्रांसीसी सम्राट लुई चौदह के मंत्री कोलबर्ट ने भारत में जो है सोलह सौ चौंसठ ईस्वी में स्थापित फ्रांसीसी ईस्ट इंडिया का स्थापना किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सूची वन को सूची टू से मिलान कीजिए तथा सूची के नीचे दिए गए कूट का प्रयोग करते हुए सही उत्तर का चयन कीजिए। तो देखेंगे इसका चयन करने के लिए दिया गया है, तो इसका जो देखेंगे तो सबसे पहले आता है ब्रह्म समाज। ब्रह्म समाज की स्थापना जो है ये आपका दादा भाई नौरोजी के द्वारा कोलकाता में हुआ था। नेक्स्ट आता है मानव धर्म सभा, तो मानव धर्म सभा का स्थापना सूरत में हुआ था। आर्य समाज की स्थापना जो है ये दयानंद सरस्वती जी के द्वारा किया गया था और ये मुंबई में किया था। नदब उल उलमा का जो स्थापना है ये आपका लखनऊ में किया गया। तो इस तरह से इसका आंसर डी हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, भारत राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष कौन थे? तो हम जानते हैं जो अठारह सौ सतासी ईस्वी में जो है सबसे पहले बदरुद्दीन तैयब जी के द्वारा जो है मुसलमान के मुसलमान होते के नाते प्रथम कांग्रेस का अधिवेशन में अध्यक्षता किए थे। तो इस तरह से इसका आंसर बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ग्यारह नंबर कह रहा है क्वेश्चन, भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन ने जुड़ी निम्नलिखित घटनाओं के उनके कालक्रम या क्रमबद्ध में कीजिए। तो ये जो देखेंगे तो इसका आंसर जो हो जाएगा ये हो जाएगा होम रूल आंदोलन, जो कि आपका होम रूल आंदोलन हुआ था और ये सबसे पहले 1916 में किसके द्वारा, बाल गंगाधर तिलक जी के द्वारा। अब आता है सत्याग्रह, चंपारण सत्याग्रह ये 1917 में हुआ था और तीन कठिया प्रणाली के विरोध में कहाँ हुआ था, पश्चिमी चंपारण में। जालियांवाला बाग हत्याकांड ये आपका 1919 में हुआ था।
उन्नीस सौ उन्नीस में हुआ था रॉलेट एक्ट के विरुद्ध में, और ये सैफुद्दीन और किचली को गिरफ्तारी हो जाने के कारण अमृतसर में जो है एक मीटिंग हुआ था जिसमें गोली चला दिया गया था जनरल आर ओ आर डायर के द्वारा, तो वही को हम जालियांवाला बाग हत्याकांड कहते हैं। तो इस तरह से इसका जो है उन्नीस सौ उन्नीस हो जाएगा। और भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अमृतसर अधिवेशन जो है सबसे लास्ट में हुआ था और ये हुआ था आपका उन्नीस सौ उन्नीस में ही हुआ था, तो ये भी याद रखिएगा। तो इस तरह से इसका आंसर ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है महात्मा गांधी जब द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में भाग लेने लंदन गए थे तो ठहरे थे, तो ये कहाँ ठहरे थे? तो किंग्सले हॉल में ठहरे थे। द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में भाग लेने गए थे तो उस समय एस एस राजपुताना जहाज से गए थे, ठीक है। तो एस एस राजपुताना जहाज से गए थे महात्मा गांधी और ठहरे थे लंदन में कहाँ पे? किंग्सले हॉल में ठहरे थे। तो इस तरह से इसका आंसर बी हो जाएगा। तेरह नंबर क्वेश्चन देखते हैं। तेरह नंबर क्वेश्चन कहता है वह प्रांत जहां उन्नीस सौ सैंतीस में आम चुनाव के बाद भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने अपनी सरकार नहीं बनाई थी। तो अपनी सरकार जो नहीं बनाई थी ये बंगाल में जो है मुस्लिम लीग का सरकार बन गया था, तो वहाँ पे उसका सरकार नहीं बना था। हिंद स्वराज के लेखक थे, तो हिंद स्वराज के लेखक देखेंगे तो हिंद स्वराज के लेखक कौन थे? तो ये महात्मा गांधी हिंद स्वराज के लेखक थे। हिंद स्वराज नामक पुस्तक के लेखक महात्मा गांधी थे। महात्मा गांधी ने ही माई एक्सपेरिमेंट विथ ट्रूथ नामक आत्मकथा लिखी, इंडियन ओपिनियन और हरिजन नामक पत्र निकाले। जो बाल गंगाधर तिलक के बारे में दिया है तो बाल गंगाधर तिलक के द्वारा गीता रहस्य लिखा गया है और बाल गंगाधर तिलक के द्वारा जो पत्रिका जारी किया गया था एक मराठा और एक केसरी, ठीक है, तो ये चीज़ याद रखिएगा। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। पंद्रह नंबर, भारतीयों ने साइमन कमीशन का बहिष्कार किया क्योंकि भारतीय इसलिए कमीशन का जो उन्नीस सौ अट्ठाईस में जो है इंडिया आया था साइमन कमीशन, उसको इसलिए बहिष्कार किया गया था कि उसमें एक भी भारतीय सदस्य नहीं था। तो यहाँ पे इसका आंसर सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। एम के गांधी ने निम्नलिखित भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अधिवेशन में से किस एक में सर्वप्रथम भाग लिया था? तो महात्मा गांधी सबसे पहले जो भाग लिए थे ये लिए थे कलकत्ता अधिवेशन उन्नीस सौ एक में। तो यहाँ इसका आंसर जो हो जाएगा बी हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, महात्मा गांधी ने सर्वप्रथम उन्नीस सौ एक में आयोजित कांग्रेस के कलकत्ता अधिवेशन में भाग लिया। इस अधिवेशन की जो अध्यक्षता किए थे ये किए थे दिनशा वाचा, ठीक है, इसका अध्यक्षता कौन किए थे? दिनशा वाचा। महात्मा गांधी सिर्फ एक अधिवेशन का अध्यक्षता किए थे, ये याद रखिएगा, जो उन्नीस सौ चौबीस में हुआ था और ये हुआ था बेलगांव में।
ठीक है, आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन का है, निम्नलिखित कारागारों में से किस एक में जवाहरलाल नेहरू ने डिस्कवरी ऑफ इंडिया पुस्तक लिखी थी? तो ये जो लिखा था अहमदाबाद फोर्ट जेल में, तो यहाँ पे इसका आंसर बी हो जाएगा। अठारह नंबर क्वेश्चन देखते हैं, उत्तर पूर्वी भारत के पहाड़ी एवं जंगली क्षेत्रों में निम्नलिखित में से कौन सा एक प्रजातीय समूह पाई जाती है? तो ये जो पाया जाता है आपका मंगोलाइट पाया जाता है, तो ये यहाँ पे इसका आंसर सी हो जाएगा। श्रीहरिकोटा द्वीप निकट अवस्थित है। श्रीहरिकोटा द्वीप जो किसके निकट अवस्थित है? तो श्रीहरिकोटा द्वीप जो है आपका जो आंध्र प्रदेश और तेलंगाना के, सॉरी आंध्र प्रदेश और देखेंगे तो तमिलनाडु के बीच सीमा पर एक झील है, उसके पास ही स्थित है, जिसको हम पुलिकट झील कहते हैं। नेक्स्ट देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन सा एक पर्वत सबसे पुराना है? तो सबसे पुराना पर्वत आता है, यह आता है अरावली पर्वत श्रेणी, तो यहाँ पे इसका आंसर ए हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, भारत के निम्नलिखित राज्यों को उनके क्षेत्रीय आकार के अवरोही क्रम में व्यवस्थित कीजिए। तो अवरोही क्रम में हमको क्या करना है, व्यवस्थित करना है। तो सबसे जो देखेंगे इसमें तो सबसे पहले जो आएगा ये आएगा सबसे बड़ा क्षेत्रफल जो होता है ये राजस्थान का है, तो ये यहाँ पे एक नंबर हो जाएगा। दूसरा जो क्षेत्र आता है ये मध्य प्रदेश का, तो ये दो नंबर क्षेत्र हो जाएगा। तीसरा आंध्र प्रदेश का, और चौथा जो आता है ये उत्तर प्रदेश का। ठीक है, भारत के निम्नलिखित राज्यों को क्षेत्रीय आकार के अवरोही क्रम में बोल रहा है सजाने के लिए, तो यहाँ पे इसका देखेंगे इसका आंसर जो है ये हो जाएगा, बी हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन का रहा है, सूची वन को सूची टू से सुमेलित कीजिए तथा सूचियों के नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर का चयन कीजिए। तो बाईस नंबर क्वेश्चन है, तो इसका आंसर डी दिया हुआ है। यहाँ पर देखेंगे ये है गंगा जो है ये आपका सोन नदी गंगा की सहायक नदी है, गोदावरी की सहायक नदी मंजिरा है, और कृष्णा की सहायक नदी जो है भीमा है, यमुना की सहायक नदी केन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारत में केसर का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य कौन सा है? तो केसर के सबसे बड़ा जो उत्पादक राज्य है ये आपका जम्मू कश्मीर है, तो यहाँ पे इसका आंसर ए हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, बीटी कल्चर के द्वारा निम्नलिखित में से कौन सा एक उत्पादित होता है? तो बीटी कल्चर के द्वारा अंगूर का जो है उत्पादन किया जाता है। नेक्स्ट देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा एक गेहूं की फसल का रोग है? तो गेहूं के फसल का रोग जो होगा ये रस्ट जो है ये गेहूं के फसल का रोग है। भारत के निम्नलिखित राज्यों को उनके चावल उत्पादन के अवरोही क्रम में व्यवस्थित कीजिए, यानी चावल के उत्पादन सबसे ज़्यादा कहाँ होता है और सबसे कम जो है ये कहाँ होता है? तो सबसे ज़्यादा जो होगा ये आपका होगा, सबसे ज़्यादा तो होता है पश्चिम बंगाल में, लेकिन सबसे कम जो सॉरी सबसे ज़्यादा जो होगा ये कहाँ होगा? तमिलनाडु में। ठीक है, उसके बाद पंजाब में, उसके बाद होगा आंध्र प्रदेश में, उसके बाद जो होगा चार नंबर डी में, यानी इसका आंसर डी दिया हुआ है।
नेक्स्ट देखते हैं, निम्नलिखित जलाशयों में से किस एक के मध्य प्रदेश का हरसूद कस्बा जलमग्न हुआ है? तो ये जो हुआ है आपका यहाँ पर देखेंगे तो इंदिरा सागर हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा एक उद्योग भारत के लिए सबसे अधिक विदेशी मुद्रा कमाता है? तो सबसे अधिक विदेशी मुद्रा जो कमाता है ये चाय कमाता है। भारत में पेट्रोलियम का अग्रणी उत्पादन है, तो पेट्रोलियम का जो सबसे अधिक उत्पादन होता है ये होता है गुजरात में। नेक्स्ट देखते हैं, भारत में निम्नलिखित राज्यों में से कौन सा एक कोयले का सर्वप्रथम उत्पादक है? तो सर्वप्रथम उत्पादक में कोयला का जो हो जाएगा ये हो जाएगा उड़ीसा। यहाँ पर नेक्स्ट देखते हैं, अभी जो है यहाँ पे देखिए अभी छत्तीसगढ़ है, ये चीज़ याद रखिएगा छत्तीसगढ़ है, लेकिन सबसे यदि भंडारण में पूछे तो भंडारण में झारखंड है, ठीक है। लेकिन यहाँ पे देखेंगे तो कोयला उत्पादन में पहले का क्वेश्चन है ये, तो उड़ीसा है, लेकिन अभी फिलहाल याद रखिएगा छत्तीसगढ़ है और भंडारण में जो हो जाएगा झारखंड हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित राज्यों में से कौन एक अभ्रक का उत्पादन नहीं करता है? तो अभ्रक का उत्पादन जो है ये मध्य प्रदेश जो है अभ्रक का उत्पादन नहीं करता है। अब देखेंगे नीचे वक्तव्य दिए गए एक कथन और दूसरे कथन के कारक को कहा गया है। तो देखेंगे हिमालय में भूस्खलन की आवृत्ति में वृद्धि हुई है और कारण जिसका दिया हुआ है हाल के वर्षों में हिमालय में बड़े पैमाने पर खनन का कार्य हुआ है। उपयुक्त संदर्भों में निम्नलिखित में से कौन सा एक सही है? तो इसका सही जो देखेंगे तो ये आपका सी नंबर है, यानी एक सही है और परंतु आर जो है ये गलत है। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है, सूची वन को सूची टू से मिलान कीजिए तथा सूचियों के नीचे दिए गए कूट का प्रयोग करते हुए सही उत्तर का चयन कीजिए। तो देखिए यहाँ इधर जो दिया गया है नदी दिया है और इधर एक शहर दिया हुआ है या देश दिया हुआ है, कौन सा नदी के किनारे कौन सा देश है। तो हम जानते हैं पोटोमैक के किनारे जो है ये वाशिंगटन डीसी है, पोटोमैक के किनारे, ठीक है। उसके बाद देखेंगे तो आपका नील नदी आता है, नील नदी के किनारे जो देखेंगे तो सूडान है जो कि आपका अफ्रीका, दक्षिणी अफ्रीका के एरिया से निकलता है। नेक्स्ट देखेंगे तो आपका टिग्रिस नदी के किनारे जो हो जाएगा, टिग्रिस नदी के किनारे इराक हो जाएगा और टेम्स नदी के किनारे जो है इंग्लैंड यानी लंदन शहर जो है टेम्स नदी के किनारे है। तो यहाँ पे इसका आंसर जो देखेंगे तो इस तरह से इसका आंसर सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सूची वन को सूची टू से मिलान करने के लिए दिया है और सही उत्तर को पहचानने के लिए। तो ये जो है इसका आंसर जो दिया है ए नंबर यानी बुल्गारिया जो है, ये जो देखेंगे बुल्गारिया ये हो जाएगा सोफिया के किनारे सोफिया, जबकि जॉर्जिया देखेंगे तो ये हो जाएगा तिब्लिसी, आइसलैंड हो जाएगा ये हो जाएगा आपका रिक्योयाबी और नॉर्वे हो जाएगा इसकी राजधानी ओस्लो, ठीक है।
नेक्स्ट देखते हैं, निम्नलिखित कथनों में से कौन से सही है। तो सही देखेंगे तो इसमें से चुनना है कौन कौन सी सही है। तो सही के लिए देखेंगे तो बेंगुएला धारा हिंद महासागर में प्रभावित होती है। देखेंगे पश्चिमी ऑस्ट्रेलियन धारा एक शीतल धारा है। हम्बोल्ट द्वारा चिली के तट के रास्ते प्रभावित होती है। आयोशिवो धारा जापान तट पर उष्ण जल लाती है। तो इसमें से उत्तर चुनने के लिए बोल रहा है कौन कौन सी सही है। तो यहाँ पर दो और तीन जो है यानी पश्चिमी ऑस्ट्रेलियन धारा एक शीतल धारा है और हम्बोल्ट द्वारा चिली के तट के रास्ते प्रभावित होती है, ये दोनों सही है। यहाँ इसका आंसर बी दिया हुआ है। नेक्स्ट देखते हैं छत्तीस नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा एक युग्म सही है। यानी इसमें से एक सही है, बाद में की सब का सब क्या है, गलत है। तो ये देखेंगे बोथानिया की खाड़ी फ्रांस में, ये गलत है। बेफिन की खाड़ी अर्जेंटीना में, ये भी गलत है। कारपेंटेरिया की खाड़ी कनाडा, ये भी गलत है। जबकि टोनकिंग की खाड़ी वियतनाम, ये यहाँ पे सही है। इसका आंसर डी हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं ओजोन परत पाए जाते हैं। तो ओजोन परत जो पाया जाता है ये स्ट्रेटोस्फीयर में पाया जाता है, यानी सप्ताह मंडल में पाया जाता है। किस लिए जो परावैज्ञानिक रे आता है ना, इससे सुरक्षा करने के लिए ओजोन परत पाया जाता है। सुरक्षा की छतरी के नाम से भी हम ओजोन परत के बुलाते हैं। नेक्स्ट देखते हैं सूची वन को सूची टू से मिलान करने के लिए दिया गया है और इसका आंसर देखेंगे। इसका आंसर दिया हुआ है यहाँ पे सी, यानी कहवा जो है ये जो आपका साओ पाओ पठार में पाया जाता है। जूट जो है ये गंगा डेल्टा के जो है क्षेत्र, डेल्टाई क्षेत्र में पाया जाता है। चावल का उत्पादन पेरी मैदान में होता है और गेहूं जो है यांगटीसी नदी के किनारे पाया जाता है। तो यहाँ पे इसका आंसर सी हो जाएगा। निम्नलिखित राज्यों में से कौन सा एक राज्य अधिकतम नगरीकृत है? तो एक सम नगरीकृत राज्य हो जाएगा ये महाराष्ट्र हो जाएगा। इसका आंसर बी हो जाएगा। संविधान के निम्नलिखित अनुच्छेद में से किस एक के द्वारा अस्पृश्यता का अंत किया गया है? तो ये अनुच्छेद सत्रह के द्वारा किया गया है, तो ये आप जानते होंगे। नेक्स्ट देखते हैं, आपातकाल की घोषणा को स्वीकृत हेतु संसद के समक्ष रखा जाना आवश्यक है। तो कितने दिन के अंदर रखा जाना आवश्यक है? तो ये एक माह के अंदर रखा जाना आवश्यक है। बिहार में गाया किस लिए प्रसिद्ध है? तो बिहार में गाया जो है ये आपका देखेंगे तो पितरों का तर्पण के लिए प्रसिद्ध है। तो यहाँ पे इसका आंसर ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है निम्नलिखित में से किस सदन के दोनों सदनों में बोलने, अन्य कार्यवाहियों में सम्मिलित होने एवं किसी भी संसदीय कमेटी का सदस्य होने का अधिकार तो है, परंतु उनको वोट देने का अधिकार नहीं है। तो ये देखेंगे तो भारत के महान्यायवादी हैं, यानी भारत के अटॉर्नी जनरल जो हैं, इनके द्वारा जो है।
नेक्स्ट देखते हैं, देखते हैं सरकारी आयोग की सिफारिश का संबंध किससे है? तो सरकारी आप आयोग जो था इसका संबंध केंद्र और राज्य के पारस्परिक संबंधों से है। नेक्स्ट देखते हैं निम्नलिखित में से कौन सा एक संविधान का अंग नहीं है? तो संविधान का अंग जो नहीं है यहाँ पर देखेंगे ये हो जाएगा योजना आयोग, क्योंकि योजना आयोग को ही गैर संवैधानिक आयोग कहते हैं, गैर संवैधानिक आयोग कहते हैं। ठीक है, निर्वाचन आयोग की चर्चा जानते हैं हम, 324 में जो है अनुच्छेद में निर्वाचन आयोग की चर्चा है। नेक्स्ट देखते हैं राज्य के वित्तीय लेखों पर नियंत्रण रखता है। तो राज्य के वित्तीय लेखा जो होता है उस पर नियंत्रण किसके द्वारा रखा जाता है? तो ये देखेंगे राज्यपाल के द्वारा नहीं रखा जाता है, मुख्यमंत्री के द्वारा नहीं रखा जाता है, राज्य के वित्त सचिव के नहीं रखा जाता है, क्योंकि वित्त आयोग जो होता है इसके लिए राज्य के वित्त आयोग उसके द्वारा रखा जाता है। तो यहाँ पे इसका आंसर डी हो जाएगा। राज्यों को वित्तीय लेखा पर राज्यपाल, मुख्यमंत्री अथवा मुख्य सचिव किसी भी नियंत्रण में नहीं रहता है। भारत के निम्न मुख्य न्यायाधीशों में से किस एक ने राष्ट्रपति के रूप में कार्य किया था? तो देखिए मात्र एक जो था जो कार्यवाहक के रूप में जो कार्य किया था ये कौन था? जस्टिस एम हिदायतुल्ला, यानी यहाँ पे इसका आंसर बी हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं राज्य भूमि सुधार अधिनियमों को संवैधानिक सुरक्षा प्रदान करने हेतु सम्मिलित किया गया है। तो ये आपका कौन सी अनुसूची में सम्मिलित किया गया है? तो ये देखेंगे तो नौवीं अनुसूची में सम्मिलित किया गया है। देखिए सातवीं अनुसूची में देखेंगे तो केंद्र राज्य के जो संबंध है इसके बारे में सातवीं में बताया गया है, आठवीं में भाषा से है और दसवीं में दल बदल से है। नेक्स्ट देखते हैं वह राज्य जिसने सबसे पहले पंचायती राज स्वीकार किया था, वो पंचायती राज स्वीकार करने वाला पहला राज्य जो था यह आपका जो है राजस्थान था, और दूसरा कभी कभी पूछ देता है जो कि आंध्र प्रदेश था। ये चीज़ याद रखिएगा। नेक्स्ट देखते हैं राष्ट्रीय कृषि बीमा योजना का प्रारंभ हुआ था, तो वर्ष किस वर्ष में हुआ था ये बताना है आपको। तो ये देखेंगे यहाँ पे तो ये हो जाएगा 1999 से 2000 में, तो यहाँ पे इसका आंसर सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, एक देश अपनी मुद्रा का अवमूल्यन का सहारा लेता है, तो ये अवमूल्यन जो करता है कौन किस लिए करता है? तो व्यापार शेष को ठीक करने के लिए, यानी ये इसका आंसर ए हो जाएगा। देखिए मुद्रा का अवमूल्यन करने में जो निर्यात को बढ़ाता है लेकिन इसमें आयात को घटा दिया जाता है, तो ये यहाँ पर एक टॉपिक है, इससे भी आपको क्वेश्चन देखने को मिलेगा। नीचे दो वक्तव्य दिए गए हैं, एक को कथन और दूसरे को जो है कारण कहा गया है। देखेंगे हीनार्थ प्रबंधन से मुद्रा स्फीति होती है और कारक कारण देखेंगे तो इससे मुद्रा की आपूर्ति वस्तुओं एवं सेवाओं की तुलना में अधिक हो जाती है। तो इसमें से बताना है कौन सा सही है। तो यहाँ देखेंगे तो इसका जो है ए और बी दोनों सही है, आर जो है ए का व्याख्या भी करता है, तो इस तरह से इसका आंसर ए हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारत का सार्वजनिक क्षेत्र में सबसे बड़ा वाणिज्य Bank कौन है? तो सबसे बड़ा वाणिज्य Bank जो होगा वो हो जाएगा State Bank of India. Next देखते हैं, निम्नलिखित समूह में से किस एक को केंद्र सरकार द्वारा एकत्र किया जाता है तथा राज्य के साथ बांटा जाता है? तो यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पे आंसर इसका हो जाएगा बी, यानी आयकर, निगम कर और उत्पाद कर। नेक्स्ट देखते हैं, यूनिवर्सल सर्विस ऑब्लिगेशन फंड का संबंध किससे है? तो ये संबंध जो हो जाएगा समान कीमत बनाए रखने के लिए तेल शोधन कंपनियों के लेखों के समायोजन से। तो यहाँ पे इसका आंसर बी हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, सूची वन को सूची टू से सुमेलित करना है। तो ये देखेंगे तो इसका इसका आंसर जो है बी नंबर दिया हुआ है, यानी एक का तीन होगा। तो एक का देखेंगे तो एम एस स्वामीनाथन हरित क्रांति से संबंधित है, ठीक है। वहीं देखेंगे तो एल के झा जो है ये कराधान से संबंधित है। वहीं देखेंगे तो बी जी कुरियन देखेंगे तो ये आपका दूध उत्पादन से है, और मोरारजी देसाई देखेंगे तो ये बैंकों के सामाजिक से है, यानी इसका आंसर बी हो जाएगा। नेक्स्ट दिया है, निम्नलिखित में से किस एक के प्रोन्नति के लिए भारत में मुक्त व्यापार क्षेत्र की स्थापना की गई है? तो ये जो किया गया है निर्यात उद्योग के लिए, तो यहाँ पे इसका आंसर सी हो जाएगा। किसी तारे का रंग दर्शाता है, तो तारे का जो रंग है उसको क्या दर्शाता है? ये इसका जो तापमान होता है उसका जो है रंग को दर्शाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, दो समतल दर्पण एक दूसरे से किसी कोण पर नत है, एक प्रकाश की किरणें एक दर्पण के समानांतर चलकर दो परावर्तन के बाद दूसरे दर्पण के समानांतर हो जाता है, ऐसे दर्पण के बीच का कोण कितना डिग्री का बनेगा? तो ये जो कोण बनेगा साठ डिग्री का बनेगा। तो यहाँ पे इसका आंसर ये हो जाएगा। साठ नंबर क्वेश्चन देखेंगे, पूर्ण सूर्य ग्रहण के दौरान सूर्य को सीधे देखने से आंख में अपरिवर्तनीय क्षति पहुंचती है। रेटिना का जन्म सूर्य की किरणों के निम्न घटकों में से किस एक के कारण होता है? तो ये किस कारण से होता है ये आपको बताना है। तो यहाँ पर देखेंगे तो अल्ट्रावायलेट प्रकाश के द्वारा, यानी अवरक्त किरणें के द्वारा। नेक्स्ट देखते हैं, जब प्रकाश एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाता है तो प्रकाश निम्न में से कौन एक अपरिवर्तित रहता है? यानी तीन तो बदल जाता है लेकिन एक जो है ये नहीं बदलता है, तो आवृत्ति जो है ये आपका कभी नहीं बदलता है। रेडियो एक्टिविटी का आविष्कार किया था, रेडियो एक्टिविटी का आविष्कार देखेंगे ये आपका बेकेरल के द्वारा किया गया था। नेक्स्ट देखेंगे, प्रकाश विद्युत प्रभाव के आविष्कारक कौन थे? तो ये आपका आइंस्टीन था, प्रकाश विद्युत प्रभाव के कारण, और इसीलिए इनको नोबेल पुरस्कार भी मिला था। नेक्स्ट देखते हैं, जब किसी पिंड को चंद्रमा से पृथ्वी पर स्थानांतरित किया जाता है तो क्या होगा? तो जो भार है वो तो चेंज हो जाता है, लेकिन इसका मास जो है यानी द्रव्यमान जो है कभी चेंज नहीं होता है। तो इस तरह से इसका आंसर डी हो जाएगा।
नेक्स्ट देखते हैं, जर्मन सिल्वर में चांदी का प्रतिशत होता है। तो हम जानते हैं जर्मन सिल्वर जो होता है इसमें चांदी नहीं होता है, यानी जीरो परसेंट हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है छियासठ नंबर क्वेश्चन, औद्योगिक अल्कोहल के निर्माण के लिए प्रयुक्त उत्पाद है। तो क्या है? तो यहाँ पर देखेंगे तो सीरा जो है ये आपका यहाँ पे प्रयुक्त उत्पाद है। नेक्स्ट देखेंगे सूची वन को सूची टू से मिलान करने के लिए दिया गया है सड़सठ नंबर क्वेश्चन। तो इसका देखेंगे तो एक का तीन यानी लैक्टोबिलियस जो होता है इसके द्वारा दही बनाने में काम आता है, ठीक है। उसके बाद जो होता है राइजोबियम जो होता है नाइट्रोजीकरण स्थिरीकरण में काम आता है, तो इसका ये हो जाएगा। ईस्ट जो होता है, ईस्ट जो होता है ये क्या होता है? एल्कोहल उत्पादन में, और एस्परजिलियस जो होता है ये आपका सिट्रिक अम्ल बनाने में होता है। तो यहाँ पे इसका आंसर सी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर अड़सठ है, निम्नलिखित युग में से कौन सा एक सुमेलित नहीं है? तो देखिए इसमें तीन सुमेलित है और एक जो है सुमेलित नहीं है, तो ये बताना है आपको। कोशिका का केंद्रक नियंत्रण कक्ष केंद्रक है, तो ये सही है। प्राकृतिक रबर पॉलीआइसोप्रीन के बनते हैं, ये सही है। कोरियोलाइट एल्युमिनियम का अयस्क होता है, ये भी सही है। जबकि रोगाणुरोधक फिनॉल्फ्थालेइन जो है ये आपका गलत है, तो यहाँ पे इसका आंसर डी हो जाएगा। नेक्स्ट देखेंगे अल्फा कैरोटीन एक प्रोटीन है जो उपस्थित होता है। तो अल्फा कैरोटीन जो होता है ये आपका ऊन में पाया जाता है, तो यहाँ पे इसका आंसर बी हो जाएगा। सूची वन को सूची टू से यहाँ भी मिलान करने के लिए दिया हुआ है। देखेंगे इसका जो एंथ्रेक्स जो हो जाएगा, एंथ्रेक्स क्या हो जाएगा, एंथ्रेक्स हो जाएगा यहाँ पे इसका चार नंबर यानी एक बीस जो जैवयुक्त में जो काम आता है। दूसरा देखेंगे थैलेसीमिया जो है यह आपका दोष के जीन से उत्पन्न होता है। सारगोसो जो हो जाएगा यह आपका जो है गर्भ की किराएदारी जो होता है सारगोसो होता है। और ट्रांसजेनिक्स जो हो जाएगा यह आपका जीनोम के परिवर्तन करने में आता है। तो इस तरह से इसका आंसर ए हो जाएगा। नेक्स्ट आता है ट्यूमर की पहचान हेतु प्रयुक्त रेडियोधर्मी समस्थानिक है। तो रेडियो ट्यूमर को पता लगाने के लिए जो ये होता है आर्सेनिक 74 यानी इसका आंसर सी हो जाएगी। दूरदर्शन प्रसारणों में ध्वनि संकेतों को प्रेषित करने में प्रयुक्त तकनीक है। तो ये जो तकनीक है यहाँ पे आवृत्ति का मॉडुलन जो होता है ये इसका तकनीक है। नेक्स्ट देखते हैं अंतरिक्ष यात्री निर्वात में सीधे खड़े नहीं रह सकते हैं क्योंकि अंतरिक्ष यात्री जो है सो आपका सीधे खड़े नहीं रहते किसमें, निर्वात में। तो ये किस लिए नहीं रहता है, तो ये देखेंगे तो गुरुत्व वहाँ पे नहीं पाया जाता है। नेक्स्ट देखते हैं।
पारिस्थितिक स्थायी मितव्ययिता है, यह किस आंदोलन का नारा है? तो ये जो आंदोलन का नारा है आपका, ये एपिका आंदोलन का नारा है। यहाँ पे इसका आंसर ए हो जाएगा। जब पानी को जीरो डिग्री से चार डिग्री तक गर्म किया जाता है तो इसका आयतन, तो इसका आयतन देखेंगे तो ये आपका जो है घट जाता है, आयतन घट जाता है, लेकिन घनत्व जो देखेंगे तो ये बढ़ जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं मस्टर्ड गैस का उपयोग किया जाता है। तो मस्टर्ड गैस का जो उपयोग किया जाता है रासायनिक युद्ध के लिए इस मस्टर्ड गैस का उपयोग किया जाता है। नेक्स्ट देखेंगे अस्पतालों में मंद निषेचक के रूप में प्रयुक्त होता है। तो निषेचक के रूप में जो प्रयोग होगा ये नाइट्रस ऑक्साइड का प्रयोग होता है। तो यहाँ पे इसका आंसर डी हो जाएगा। लहसुन की अभिलक्षणिक की गंध का कारण है, तो ये जो देखेंगे तो एक गंधक का यौगिक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, बहुलक जो विशेषतः बर्तनों पर न चिपकने वाली सतह के रूप में प्रयुक्त होता है, ये है आपका जो हो जाएगा टेफ्लॉन, यानी इसका आंसर बी हो जाएगा। नीचे दिया है निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कोयला, पेट्रोलियम तथा प्राकृतिक गैस जीवाश्म ईंधन है। गैसोहॉल एक बेंजीन तथा एल्कोहल का मिश्रण है। तीसरा नंबर दिया है जो भूतापीय ऊर्जा एक अपारंपरिक ऊर्जा का स्रोत है। गोबर गैस में मुक्त मीथेन होता है। इन कथनों में से देखेंगे तो जो है एक दो तीन चार जो जितना भी है इसमें सब सही है, तो इसका आंसर डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं इक्यासी नंबर क्वेश्चन। इक्यासी नंबर क्वेश्चन कह रहा है भारत में प्रमुख जो है शक्ति परियोजना है, तो ये किस पे आधारित है शक्ति परियोजना? तो ये जो देखेंगे तो कोयला पे आधारित शक्ति परियोजना है, यानी बिजली जो है सबसे ज़्यादा तापीय बिजली होता है और किससे उत्पादन होता है तो कोयला से होता है। भारत में राष्ट्रीय आय का आकलन करता है, तो राष्ट्रीय आय का आकलन जो किया जाता है ये केंद्रीय सांख्यिकी संगठन के द्वारा, तो यहाँ पे इसका आंसर बी हो जाएगा। नाइट्रोजन मुक्ति से होता है, तो नाइट्रोजन जब मुक्त होगा तो उससे क्या होगा, तो इससे होगा वायुमंडल नाइट्रोजन की मात्रा में वृद्धि हो जाएगा, यानी इसका आंसर ए हो जाएगा। नेक्स्ट आता है डीएपी में कितना प्रतिशत फास्फोरस तथा नाइट्रोजन पाया जाता है? तो ये जो देखेंगे तो होगा 18 प्रतिशत जो होता है इसमें नाइट्रोजन होता है और 46 प्रतिशत जो होता है ये आपका फास्फोरस इसमें पाया जाता है। सर्वाधिक प्रोटीन की मात्रा पाया जाता है, तो ये सबसे ज़्यादा प्रोटीन जो होता है ये आपका सोयाबीन में पाया जाता है। नेक्स्ट छियासी नंबर क्वेश्चन देखते हैं। छियासी नंबर क्वेश्चन कह रहा है भारत में मैग्रो मैंग्रोव का दूसरा सबसे बड़ा क्षेत्र पाया जाता है, तो ये देखेंगे तो गुजरात तट के सहारे जो है सबसे ज़्यादा पाया जाता है। यदि पहला पूछेगा तो ये आपका सुंदर।
वन डेल्टा में पाया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, एच आई वी प्लस अभ्यर्थी के पक्ष में सरकारी पद आरक्षित करने वाला भारत का प्रथम राज्य कौन था? तो भारत का प्रथम राज्य जो था ये देखेंगे तो केरल था। तो यहाँ पे इसका आंसर सी हो जाएगा। राष्ट्रीय रासायनिक प्रयोगशाला कहाँ स्थित है? तो ये जो स्थित है आपका पुणे में स्थित है। यहाँ पे इसका आंसर सी हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं निक्की क्या है? तो निक्की जो है एक तरह का देखेंगे तो टोक्यो स्टॉक एक्सचेंज में अंश मूल्य सूचकांक जो है ये आपका निक्की है। सुनहरे चावल में प्रचुरता सृजित की गई है, यानी सबसे प्रचुर मात्रा में सुनहरे चावल में क्या पाया जाता है? तो ये पढ़े होंगे, विटामिन ए की मात्रा सुनहरे चावल में सबसे ज़्यादा पाया जाता है। संतुलित उर्वरक प्रयोग किया जाता है, तो संतुलित उर्वरक जो होता है ये आपका प्रयोग किया जाता है देखेंगे तो उत्पादन बढ़ाने के लिए, ठीक है, खाद की गुणवत्ता के उन्नत करने के लिए ये भी सही है, भूमि की उत्पादकता बनाए रखने के लिए, यानी उपरोक्त में से सभी, यहाँ पे डी आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, तृतीय बौद्ध संगति का आयोजन किसके शासनकाल में हुआ था? तो तृतीय बौद्ध संगीति का जो आयोजन हुआ था ये अशोक के काल में पाटलिपुत्र में हुआ था, ठीक है। और उसमें जिसका अध्यक्षता जो किया था ये मोगली पुत्र के द्वारा इसकी अध्यक्षता किया गया था। नेक्स्ट देखेंगे, खान जमान खान के बाद निम्नलिखित में से कौन बिहार का सूबेदार बना था? तो बिहार का सूबेदार जो बना था नुसरत यार खां बना था। तो यहाँ पे इसका आंसर ए हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, पटना सिटी में डेन लोगों ने अपनी फैक्ट्री कब स्थापित किया था? यानी डच जो था ये अपना फैक्ट्री जो स्थापित किया था ये किया था आपका सत्रह सौ चौहत्तर में। भारत का पहला भारतीय मंत्रिमंडल बिहार में कब संगठित हुआ था? तो पहला जो हुआ था ये हुआ था एक अप्रैल उन्नीस सौ सैंतीस को, और इस समय कौन था? श्री कृष्ण श्री कृष्ण पहले थे, लेकिन बाद में एक अप्रैल उन्नीस सौ सैंतीस को जो प्रधानमंत्री बना था, प्रधानमंत्री जो बना था ये याद रखिएगा, ये बना था यूसुफ बना था, ठीक है, यूसुफ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, बिहार का क्षेत्रफल भारत के क्षेत्रफल का कुल कितना प्रतिशत है? तो ये आपका 4.02 प्रतिशत है। तो यहाँ पे इसका आंसर नहीं, ये गलत है। देखिए बिहार का क्षेत्रफल भारत के कुल क्षेत्रफल का जो होगा ये आपका 2.86 प्रतिशत होगा, तो ये याद रखिएगा। नेक्स्ट देखिएगा, बिहार में सर्वाधिक क्षेत्र में कौन सा वन पाया जाता है? तो सबसे ज़्यादा जो क्षेत्रफल पर वन पाया जाता है ये आर्द्र पतझड़ जो वन है ये पाया जाता है। राज्य का सर्वाधिक कुल फसली क्षेत्रफल वाला जिला कौन है? तो यहाँ पर देखेंगे तो ये आपका पश्चिमी चंपारण है। यहाँ पे सी इसका आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट देखते हैं, जनगणना 2011 के आधार पर सर्व भारत की तुलना में बिहार की जनसंख्या दशक की वृद्धि दर कितना था? यानी देखेंगे तो दशकीय दर जो था भारत की तुलना से अधिक था, यहाँ पे इसका आंसर सी हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, लास्ट क्वेश्चन है, शेरशाह की प्रशासनिक प्रयोगशाला किसे कह किसे कहते हैं? प्रयोगशाला जो है सबसे पहले जो बनाया गया था यह आपका सासाराम में, और सासाराम में ही शेरशाह का मकबरा है, ठीक है। तो इस तरह से ये हंड्रेड क्वेश्चन का जो है सॉल्यूशन हमने करा दिया है। देखिए नेक्स्ट जो टेस्ट का जो सॉल्यूशन देंगे उसमें हम फुल डिस्कशन करा देंगे, ठीक है। जितना भी क्वेश्चन आता है उसके साथ ऑप्शन का भी फुल डिस्कशन कराएंगे, तो वो वीडियो जो है ना थोड़ा लेंदी हो जाएगा, तो जो प्लीज़ जो है सो वीडियो को पूरा देखिएगा और आंसर अपना जो है डिस्कशन से देख लीजिएगा। यदि सौ क्वेश्चन का आप डिस्कशन देखते हैं तो मुझे लगता है पाँच सौ क्वेश्चन उसमें, नहीं तो चार सौ तो ऑप्शन से हो जाएगा, टोटल पाँच सौ क्वेश्चन उसमें आप कवर कर लीजिएगा। तो ये हम नेक्स्ट वीडियो से ट्राई करेंगे जो इसका जो है फुल डिस्कशन कराएं, ठीक है, क्योंकि वीडियो लेंदी हो जाएगा, इसके कारण ही हम सिर्फ आंसर बता पाते हैं, तो हम आगे के जो वीडियो होगा उसमें फुल डिस्कशन कराएंगे। क्लास अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए। और जो है पहले ये जो पीडीएफ है ना, आप पीडीएफ टेलीग्राम पे अपलोड कर देते हैं, वहाँ जाके डाउनलोड करके पहले टेस्ट दीजिए और उसके बाद इसका आंसर मिलाइए, देखिए कितना सही होता है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।